नमस्कार दोस्तों, मैं उदयलाल फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल कि हमारे फार्म पर मुर्गियों का वजन कम हो रहा है, हमने ये खिलाया, हमने वो खिलाया, हमारा फीड का खर्चा बढ़ रहा है, लेकिन मुर्गियों का वजन बढ़ने का नाम नहीं ले रहा है। हाँ दोस्तों, यह फिलहाल का है सबसे बड़ा सवाल। कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, गुजरात से लेकर अरुणाचल की सीमाओं तक सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल यही है कि हमारे फार्म पर मुर्गियों का वजन जितना हमें चाहिए उतना नहीं बढ़ रहा है और हमारा फीड का खर्चा बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। ऐसी परिस्थितियों में हम क्या करें? तो दोस्तों आप सही जगह पर आए हो। आज के इस वीडियो में मैं दोस्तों आपको एक ऐसी तरकीब बताऊंगा कि जिस माध्यम से आपके फार्म पर मुर्गियों का वजन 100% बढ़ेगा और आपका फीड का खर्चा भी 100% घटेगा। यह तरकीब जाननी होगी दोस्तों, इसीलिए आपने जो थंबनेल में देखा, टाइटल में पढ़ा कि अब सर्दियों के मौसम में 100% मुर्गियों का वजन यहां पर बढ़ेगा। फिर सर्दियों के मौसम में अगर आपको मुर्गियों का वजन बढ़ाना है तो एक ही काम करना है कि यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखना है। वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखते हुए यदि आपको पसंद आ जाए तो जरूर लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए जरूर लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक अपना ही मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया दोस्तों यहां पर सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। लेकिन असल में हमारी देसी मुर्गियों का वजन नहीं बढ़ रहा है। सर जी क्या करें?
तो देखिए दोस्तों, सर्दियों के मौसम में अगर आपको मुर्गियों का वजन बढ़ाना हो तो बहुत ही छोटी संकल्पना है, बहुत ही आसान उपाय है। यदि आप इसका इस्तेमाल करोगे तो सर्दियों में नहीं दोस्तों, 12 माह फीड का खर्चा घटाते हुए आपकी मुर्गियों का वजन 100% यहां पर दोस्तों बढ़ जाएगा। लेकिन उसके लिए यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक आपको देखना होगा। वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप सभी के लिए बहुत ही खुशी की खबर कि हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से व्हाट्सएप ग्रुप शुरू कर दिया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होना हो तो मुफ्त में आप ज्वाइन हो सकते हैं। इसके लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक को आप क्लिक करके यानी टच करके ज्वाइन हो जाइए। और बहुत सारे मुर्गी पालक भाइयों का कहना था कि सर हमें आपका मार्गदर्शन चाहिए, सर हमें आपकी ट्रेनिंग चाहिए, सर प्रशिक्षण चाहिए। तो आपकी सेवा करने के लिए दोस्तों मैंने एक नायाब तरकीब ढूंढ कर निकाली है। सिर्फ पाँच सौ रुपए के मासिक शुल्क पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। दोपहर तीन से लेकर आठ के दरमियान जब जब आपके सामने समस्या आएंगी मैं सोल्यूशन दूंगा। जुड़ने का आसान तरीका है, दोपहर तीन से लेकर आठ के दरमियान चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर कॉल कर दीजिए। उत्पादन से लेकर बिक्री तक हम किस प्रकार से आपको सहायता करेंगे इसकी जानकारी दी जाएगी। सभी बातें ठीक लगी तो जुड़ जाइए, नहीं तो छोड़ दीजिए। दोस्तों एक मुर्गी की कीमत है पांच सौ, सिर्फ एक मुर्गी की कीमत पर आपको यह मार्गदर्शन दिया जा रहा है। तो जल्दी आइए, प्रवेश पाइए, क्योंकि एंट्रीज लिमिटेड है। क्या पता बाद में आपका नंबर लगेगा नहीं लगेगा। भारतवर्ष की 140 करोड़ की जनसंख्या को आह्वान करता हूं कि मुर्गी पालन के व्यवसाय में जुड़ने से पहले मार्गदर्शन लेना शुरू कर दीजिए, ताकि इस व्यवसाय से आप लाखों का मुनाफा तभी प्राप्त कर पाएंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात कि मुर्गियों का वजन नहीं बढ़ रहा है। दोस्तों आपको क्या पता है कि आपने फिनिशर दिया, स्टार्टर दिया, प्री स्टार्टर दिया, लेयर फीड दिया तो वजन बढ़ता है? नहीं दोस्तों, इससे तो मुर्गी आपको बड़ी होती हुई दिखाई देती है, लेकिन दूसरी तरफ फीड का खर्चा बढ़ जाता है, जिससे आपका फार्म प्रॉफिट में लॉस में आ जाता है। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों सिर्फ एक लफ्ज का आप इस्तेमाल करोगे मुर्गी पालन के व्यवसाय में तो वजन भी बढ़ेगा, फीड का खर्चा भी घटेगा। इस लफ्ज का नाम है दोस्तों अपोजिशन फीड मेथड। बहुत रिसर्च के बाद दोस्तों मैंने ये फीड मेथड को ढूंढ कर निकाला है। इस फीड मेथड का इस्तेमाल करके आप 12 माह मुर्गियों का वजन बढ़ा सकते हो। ये फीड मेथड किस प्रकार से काम करती है तो दोस्तों मैं अभी सर्दियों के तौर पर मिसाल देता हूं कि सर्दियों के तौर पर देखिए दोस्तों कि बाहरी तापमान घट चुका है, मुर्गियों के शरीर के अंदर का भी तापमान घट जाता है और ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों मुर्गियों के शरीर में गीलापन बहुत ज्यादा सर्दियों के मौसम में बढ़ जाता है, ये समझ सकते हैं आप। तो ऐसी परिस्थितियों में मुर्गियों के शरीर में गीलापन, बाहरी वातावरण में गीलापन, तो आप कौन सा फीड दोगे? तो आप करते क्या हो, मेथी घास देते हो, नेपियर घास देते हो, आप दशरथ घास देते हो, आप वहां पर तरकारी जो मुफ्त में मिलती है वो देते, ऐसे से नहीं चलेगा। अगर सर्दी है, अगर मुर्गियों के शरीर में गीलापन है तो अपोजिट फीड मेथड कहती है कि जैसा वातावरण उससे उलट आपको वहां पर फीड देना है, यानी कि सूखा सूखा फीड दीजिए। यदि आप सूखा फीड दोगे तो 100% मुर्गियों का वजन यहां पर बढ़ जाएगा।
सूखे फ़ीड में क्या देना है फिर सर्दियों के मौसम में? तो आपको गेहूँ देना है, ज्वार देना है, बाजरा देना है, चावल देना है, मकाई देना है और उसके साथ ही साथ दोस्तों आपको वहाँ पर जो है गर्मी बढ़ाने वाला गुड़ पानी देना है, लहसुन देना है, अदरक देना है और उसी के साथ साथ आटे का इस्तेमाल ज़्यादा करिए। आटा जो नीचे वेस्टेज होता है ना चक्की में, वो अगर आटा लाएगा तो बहुत बढ़िया आपका फ़ायदा हो जाएगा। तो इस माध्यम से हमें मैनेजमेंट करना है। जितना सूखा दे पाए उतना सूखा दीजिए। एक मुर्गी दिन भर में 100 ग्राम से लेके 120 ग्राम फ़ीड खाती है, तो आप 60 से लेके 80 ग्राम तक दोस्तों उसे सूखा सूखा दीजिए। आप 10-15 ग्राम वहाँ पर गेहूँ दीजिए, 10-15 ग्राम वहाँ पर चावल दीजिए, 15 से 20 ग्राम मकाई का भरड़ा दीजिए दोस्तों, और उसी के साथ साथ 30 ग्राम तक आटा दीजिए। अगर यह दोगे तो 100% आपकी मुर्गियों का वजन यहाँ पर बढ़ने लगेगा। लेकिन मुर्गियों का वजन बढ़ाने के लिए सिर्फ आटा देकर फायदा नहीं, एक तरकीब बताता हूं। 10 किलो आटा लीजिए, उसमें 1 किलो दोस्तों जो अंडों का छिलका होता है उसको बारीक कूट कर उसके साथ मिला दीजिए। उसके बाद 2 किलो सुक्कड़ जो मछली की होती है वो लाकर उसे भी बारीक करके उसके साथ मिला दीजिए। उसमें 100 एम एल तक जो है खाद्य तेल डालिए, पाम तेल छोड़ के कौन सा भी। और साथ ही में दोस्तों उसमें क्या करना है हमें कि जितना टेस्ट में चाहिए उतना नमक और जितनी ज़रूरत है उतना पानी मिलाकर छोटे-छोटे गोले बना देने हैं। अगर सर्दियों के मौसम में इस प्रकार से फीड मैनेजमेंट करोगे तो यकीनन दोस्तों सर्दियों के मौसम में आपकी मुर्गियों का वजन जो फिलहाल है उससे 30 से लेके 40% आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा। लेकिन दूसरी तरफ फीड का खर्चा बढ़ेगा नहीं तो वो 100% वहां पर घट जाएगा। और उसके साथ साथ दोस्तों और एक काम कीजिए कि आपने गोबर का खाद जो है वहाँ पर अगर एक गड्ढा बनाकर उसमें नहीं डाला होगा तो वो तैयार कर दीजिए, ताकि बहुत आपको फायदा यहाँ पर हो जाएगा। तो इस प्रकार से मैनेजमेंट करके दोस्तों आप 30-40 ग्राम तक जो गीला फीड है और 60 से 80 ग्राम तक यदि सूखा फीड दोगे तो दोस्तों 100% आपकी मुर्गियों का अंडों का उत्पादन भी बढ़ेगा, मुर्गियों का वजन भी बढ़ेगा और सर्दियों के मौसम में आप देख पाओगे कि आपकी मुर्गी बीमार भी यहाँ पर नहीं होगी। तो इस प्रकार से दोस्तों मुर्गी पालन के व्यवसाय में आप फीड मैनेजमेंट का इस्तेमाल करके आगे बढ़ सकते हो। अगर आपको मुर्गियों का वजन बढ़ाना है तो सर्दियों के मौसम में आपको सूखा देना है, गर्मियों के मौसम में गीला देना है और बरसात के मौसम में मौसम देखते हुए गीला और सूखे इन दोनों का कॉम्बिनेशन यहाँ पर बनाना है, जिससे दोस्तों आपको कम से कम फीड के खर्चे में ज़्यादा से ज़्यादा मुर्गियों का वजन और अंडों का उत्पादन बढ़ाने में हो जाएगी दोस्तों यहाँ पर सहायता। तो दोस्तों इस प्रकार से नॉलेज हमारे बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्ति, वयस्क आबादी के साथ मेरे साथ जुड़कर लेते हैं। मेरे प्रशिक्षण और ट्रेनिंग प्रोग्राम में ज्वाइन होकर वो लाखों का मुनाफा यहाँ पर कमा रहे। क्या आपको भी लाखों का मुनाफा कमाना है? क्या देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय को आपको करियर के ऑप्शन के तौर पर चुनना है? अगर हाँ तो दोस्तों आप तुरंत जुड़ सकते हो। हमसे जुड़ने के लिए दोपहर तीन से लेकर आठ के दरमियान चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर कॉल कर दीजिए। उसके बाद पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, जिससे मैं आपको मार्गदर्शन तहे तीस दिनों तक यहाँ पर करता रहूँगा।
और साथ ही साथ दोस्तों, आपकी सेवा करनी है तो हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से व्हाट्सएप ग्रुप तैयार कर दिया है। इस ग्रुप इस ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए डिस्क्रिप्शन में ग्रुप की लिंक है, वहाँ पर जाके आप ज्वाइन हो सकते हो। तो दोस्तों, यह था पूरा वीडियो जिसमें मैंने आपको बताने की कोशिश की कि आप किस प्रकार से फीड का खर्चा कम करते हुए सर्दियों के मौसम में मुर्गियों का वज़न बढ़ा सकते हो। इस अपोजिट फीड मेथड का इस्तेमाल करके आप 12 माह मुर्गियों का वज़न बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों, मुर्गी पालन के बारे में आपकी कोई भी समस्या हो तो कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए। किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूँ। दोस्तों, आप सभी को मैंने अपना माना है और मानता ही रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटे आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों, ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।